नमस्कार बच्चों मैं विजय हैं आईए देखते हैं क्या हैं आपके पास देखो Intrigation dx upon a plus b का 6 है आपने देखा a is less than b है क्या है a छोटा है b से a is less than b अब यहाँ पर देखो क्या करना होगा Intrigation dx upon a plus b का 6 जब a छोटा है b से तो क्या होता है 1 upon root b square minus a square root b minus a 10x by 2 plus root b plus a divided by root b minus a 10x by 2 minus root b plus a आपको केवल क्या करना है बस इतना ही trick याद रखना है और a और b के जगा value substitute करना है आप इसके पहले a is greater than b था तो आपने पाया था 2 upon square root a square minus b square 10 inverse क्या था square root a minus b upon a plus b into 10x by 2 अब इसमें less than है तो इसलिए इस दन से कारिक कर रहा है ठीक है आईए देखेगा पहला question देखते हैं तो dx आपन कितना हो गया 4 plus कितना 5 plus x यह देखेगा आपके पास a के place पर कितना है 4 है b के place पर कितना है 5 है यह देखेगा a is less than कितना हो गया b हो गया दिखरा है बिलकुल अब जब a is less than b हो गया तो हमारा formula है square root b square minus 4 हाना b square minus a square तो b square कितना है 5 5 का square फिर minus 4 का square यहाँ पर कितना आ जाएगा लाग लाग यहाँ पर लाग है बच्चों लाग ध्यान दिखेगा यह लाग है ना लाग कितना है root कितना हो जाएगा यह यहाँ पर होता है 5 minus 4 10x by 2 minus root 5 plus 4 upon root 5 minus 4 10x by 2 यह plus है ना minus root 5 और यहाँ पर कितना आ जाएगा plus 4 ठीक है दिखेगा यहाँ पर ध्यान देना लाग है हम लाग राइट करना भूल गये थे 1 upon root b square minus a square log root b minus a 10x by 2 plus root b plus a upon root b minus a 10x by 2 minus root b plus a ठीक लाग राइट करना है यह देखो अब आपको क्या मिला 25 minus 16 कितना हो गया 9 9 का 3 हो गया बच्चो लाग यहाँ पर 5 minus 4 1 तो 1 मतलब 10x by 2 remaining हुआ plus यहाँ पर कितना 5 पर 4 9 9 का कितना हो गया 3 यहाँ पर हो गया कितना 10x by 2 यहाँ पर हो गया फिर से 3 5 plus 4 9 का square root 3 तो आपको आंसर मिल गया है कितना है